हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बालों को स्ट्रेट करने का यानी कि सीधा करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। यह नुस्खा बहुत ही ज्यादा आसान है और आपके बालों को परमानेंटली स्ट्रेट करेगा, साथ ही आपके बालों को सिल्की और स्मूथ भी बनाएगा। यह आपके महंगे पार्लर के प्रोडक्ट से काफी अच्छा है, साथ ही इसका रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा है। इससे आपके बाल डैमेज भी नहीं होंगे बल्कि खूबसूरत होंगे और आपके बाल सीधे और सिल्की हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें जिससे मेरे सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। बालों को स्ट्रेट करने के लिए आप तरह-तरह के केमिकल से भरे हुए प्रोडक्ट यूज करते हैं जिससे आपके बाल काफी डैमेज हो जाते हैं, लेकिन इस नुस्खे से आपके बाल सीधे भी होंगे और आपके बालों में काफी खूबसूरती भी आएगी। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा दूध। आपको कच्चा दूध लेना है अपने बालों की लंबाई के हिसाब से। दूध हमारे बालों को पोषण देता है, यह प्रोटीन से भरपूर होता है जिससे हमारे बालों को मजबूती मिलती है। दूध के इस्तेमाल से आपके रफ हेयर काफी सिल्की और स्मूथ होते हैं, साथ ही यह बालों को स्ट्रेट करने में भी काफी मदद करता है। दूध के इस्तेमाल से आपके बालों की जड़ों को पोषण मिलता है जिससे आपके बाल जड़ से मजबूत होते हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। एक चम्मच आपको शहद मिक्स करना है। आप इसकी क्वांटिटी कम या ज्यादा भी कर सकते हैं अपने बालों की लंबाई के हिसाब से। शहद हमारे बालों को मॉइस्चराइज करता है जिससे हमारे बाल सिल्की और स्मूथ होते हैं। दूध में आपको शहद अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसे अपने बालों में जड़ से लेकर सिरे तक लगाएं। आप किसी स्प्रे बॉटल में इसे भर लें और फिर आप अपने बालों पर स्प्रे कर लें, या फिर आप इसे कॉटन की मदद से भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपने बालों पर। पूरे बालों पर आप इसे अच्छी तरह से लगाएं जड़ से लेकर सिरे तक और लगभग आधे घंटे के लिए लगा रहने दें। आप अपने बालों को मोड़े नहीं, बिल्कुल सीधा इसे लगाने के बाद बिल्कुल सीधा ही अपने बालों को रखें कंघी करके। फिर आप आधे घंटे के बाद नॉर्मल पानी से अपने बालों को धो लें। इससे पहली बार में ही आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके घुंघराले बाल सीधे हो जाएंगे, साथ ही सिल्की और स्मूथ भी हो जाएंगे। यह बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है, इसका इस्तेमाल करके आप जरूर देखें। हफ्ते में दो बार जरूर इस्तेमाल करें। पहले इस्तेमाल में ही आपको काफी फर्क देखने को मिलेगा। आपके रफ हेयर बहुत ज्यादा सिल्की हो जाएंगे और स्ट्रेट भी हो जाएंगे, यानी कि सीधे भी हो जाएंगे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।